नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आप सभी विद्यार्थियों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि टेट कैसे क्वालिफाई करें, टेट क्वालिफाई कैसे करें और समय भी बहुत कम है। तो इसको क्वालिफाई करने के लिए कुछ बिंदुओं पर ध्यान देना चाहिए। तो देखिए क्या क्या करना है आपको। तो सिलेबस, सबसे पहले सिलेबस आपको आपके पास होना चाहिए। सिलेबस आपके पास नहीं रहेगा तो आप तैयारी करेंगे तैयारी करेंगे लेकिन सही तैयारी नहीं हो पाएगी, क्योंकि जब आपको रास्ता का पता नहीं रहेगा तो मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे। ठीक है, कहीं भी जाना है तो सही सही रास्ता आपको पता होना चाहिए, तभी आप वहां तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब आपके पास सिलेबस होना चाहिए, तभी आप जान पाएंगे कि क्या पढ़ना है हमको, क्या नहीं पढ़ना है। ठीक, तो सिलेबस आपके पास होना चाहिए। और दूसरा दूसरी बात, आसान टॉपिक पहले पढ़ें। जो आसान टॉपिक है उसको पहले, सबसे पहले उसको क्लियर कर दीजिए। इससे क्या रहेगा कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और आप और बेहतर कर पाएंगे। ठीक है, तो कहने का मतलब आसान जो टॉपिक आपको लगते हैं उसको सबसे पहले और जल्दी से जल्दी कर लीजिए, ज़्यादा सही रहेगा। और क्या बात इसमें ध्यान देना है, तीसरा है हस्तलिखित नोट्स खुद बनाएं। जो पढ़ने के लिए नोट्स है बनाना है तो नोट्स खुद से बनाएं। किसी बुक से पढ़ने जब पढ़ते हैं तो उतना बढ़िया याद नहीं होता है। जब वही चीज़ आप लिखेंगे, अपने हाथ से लिखेंगे, तो वही चीज़ बहुत आसानी से याद कर पाएंगे, बहुत जल्दी याद हो जाता है। ठीक है, तो पढ़ने के लिए शॉर्ट नोट्स शॉर्ट नोट्स खुद से बनाएं, अपने हाथ से लिख कर बनाएं। तो जो आप लिखते हैं तो वो बहुत बढ़िया से आप समझ पाते हैं और बहुत जल्दी से याद हो जाता है। एक दो बार पढ़ने से बहुत अच्छा से याद हो जाता है। तो कहने का मतलब आप नोट्स खुद बनाएंगे, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसके बाद चौथा पॉइंट क्या है, चौथा पॉइंट है जो सब्जेक्ट अच्छा है उसे और अच्छे से पढ़ें। जैसे आपका जो अच्छा है, मान लीजिए हिंदी आपकी अच्छी है तो उसको इतना बढ़िया से पढ़ें कि उससे कोई क्वेश्चन गलत ना होने पाए। ठीक है, क्योंकि जो कठिन है उसको पढ़ने के चक्कर में जो आता है उस उसको भी नहीं कर पाते हैं आप, उसकी भी तैयारी नहीं करते हैं कठिन पढ़ने के चक्कर में। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है जो आसान है उसको, मतलब जो आपका सब्जेक्ट मजबूत है उसको और मजबूत कर लें, उससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। और जो कम सही है आपका सब्जेक्ट उसको भी पढ़िए, उसको भी पढ़िए, पहले इसको मजबूती से पढ़िए, इसको और अच्छा बनाइए। ठीक है, और क्या है, प्रीवियस प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करना है। प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर के पेपर का सॉल्व नहीं करेंगे तो आपको अंदाज़ा नहीं मिल पाएगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर किसी भी एग्ज़ाम को अगर आप दे रहे हैं तो प्रीवियस ईयर पेपर आपके लिए बहुत ज़रूरी ज़रूरी होता है सॉल्व करना, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर जब सॉल्व करते हैं तो आप आप बहुत अच्छा मतलब बढ़िया कर पाते हैं, एग्ज़ाम में अच्छा कर पाते हैं। अगर प्रीवियस ईयर पेपर नहीं सॉल्व करते हैं तो आपको पता नहीं रहेगा कैसे पूछा पूछता है एग्ज़ाम में, ठीक है। तो आप पढ़े, सब पढ़े रहेंगे लेकिन उतना अच्छा नहीं कर पाएंगे। प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है। तो बस यही था इसमें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। हम मिलते हैं आप सभी से फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।